हम बता रहे हैं, उनके गार्ड ने सेलफी ले लेने से मना कर दिया था, तो हम प्राइम मनिस्टर जी खुद ही कह रहे हैं कि कह रहे हैं नहीं बच्ची है, सेलफी ले लेने दीजिए और इसलिए उन्होंने सेलफी दी है बहुत बहुत खुसी की बात है कि हमारे महले में आए हम लोगों को पता भी नहीं था प्रधान मंत्री नरेंद्र बोदी अयोध्या में अयोध्याधाम रेलवे जंक्षन के उद्गाटन कारेक्रम से वापस लोट रहे थे तब शायद इन बच्चों को भी नहीं बता होगा कि आज उनकी मुलाकात देश के प्रधान मंत्री से होगी दरसल प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जब अयोध्याधाम रेलवे जंक्षन से वालमे की धाम एयरपोर्ट के उद्गाटन के लिए जा रहे थे तब वे अचानक इन बच्चों से मिलने पहुचे और उनके साथ सेल्फी ली बच्चों ने अपना अनुभव साज़ा करते हुए बताया कि हमें बिलकुल भी नहीं पता था कि वे यहाँ आएंगे और हमसे मिलेंगे उन्होंने यह भी बताया कि जब वे प्रधान मंत्री नरेणर बूदी के साथ सेल्फी लेना जा रहे थे तो उनके सुरक्षा गाड़ ने उनको रूका लेकिन मूदी जी ने अपने सुरक्षा गाड़ को रूकते हुए कहा कि बच्ची है सेल्फी लेने दीजे तो उन्होंने काया कि कितना टाइम लगा था ये ड्राइंग बनाने में तो मैंने बताया कि तीन घंटे लगे थे और राद को बनाये थे यही हम लोग को बहुत अच्छा लग रहा है कि आये हमारे मौले में आये हम लोग से मिले और वहां घर पे भी गए उनके तो हम बता रहे हैं उनके गाड ने सेल्फी ले लेंने से मना कर दिया था तो हम प्राइम मनिस्टर जी खुद ही कह रहे हैं कि कहरें नहीं बच्ची है सेल्फी ले लेने दीजिए और इसलिए उन्होंने सेल्फी दी है बहुत बहुत खुसी की बात है कि हमारे महले में आए हम लोगों को पता भी नहीं था अचानक वो आए यासी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए